तो fauji game का प्री रजिस्ट्रेशन प्ले स्टोर पे शुरू हो गया है, लेकिन कुछ लोगों के डिवाइस में प्री रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा। उनके डिवाइस में is incompatible with version ऐसा कुछ दिखा रहा है। इसका सिंपल रीज़न ये है कि उनके स्मार्टफोन जो है एंड्रॉयड टेन के नीचे है। मतलब जिन लोगों के स्मार्टफोन एंड्रॉयड टेन या फिर इलेवन पे बेस है वो इजीली प्री रजिस्ट्रेशन कर पा रहे हैं, लेकिन उसके नीचे वाले डिवाइस नहीं कर पा रहे। इस, इसी वजह से वो प्री रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा। अगर आप एंड्रॉयड टेन के नीचे आपका स्मार्टफोन है तो आप नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप गेम भी नहीं खेल पाओगे। जब गेम अवेलेबल हो जाएगा तब आप गेम डाउनलोड भी कर पाओगे और डाउनलोड करके खेल भी पाओगे, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप प्री रजिस्ट्रेशन शायद नहीं कर पाओगे। अगर उन्होंने ये सब फिक्स कर दिया और एंड्रॉयड टेन के नीचे वाले जो स्मार्टफोन है वो भी प्री रजिस्टर कर पाए तो अच्छी बात है, लेकिन इतना टेंशन लेने की या फिर चिंता करने की जरूरत नहीं, आप fauji game खेल पाओगे। तो अभी गेम आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, शायद इस महीने के एंड तक गेम हमें देखने को मिल जाए। न्यू ईयर से पहले हमें ये गेम प्ले स्टोर पे मिल जाए, हो सकता है कि उससे पहले भी आ जाए। तो गेम आने पर आप गेम खेल पाओगे, एंजॉय कर पाओगे अपने दोस्तों के साथ। अभी तक पता नहीं चला है कि ये गेम शुरुआत से बैटल रॉयल से हम खेल पाएंगे, मतलब बैटल रॉयल इसमें होगा या नहीं होगा, देखते हैं आने वाले दिनों में सब पता चल ही जाएगा। और आपका डिवाइस प्री रजिस्ट्रेशन के लिए कंपेटेबल नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप गेम खेल पाओगे। प्री रजिस्ट्रेशन करें या डायरेक्ट गेम डाउनलोड करने को मिले, क्या फ़र्क पड़ता है, आपको गेम खेलने को मिलेगा, यही बड़ी बात है। तो बस यही था वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में।